दोस्तो मेरे पास यह जो device है, Motorola ब्रैंड की है, back side में आप देख सकते हैं Motorola की branding है, इसका model नमर आपको बता देता हूँ, model नमर है Motorola Ace 40, द्यहां से सिन लीजिए, model नमर है Motorola Ace 40, और दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Motorola Ace 40 को unlock करने का तरीका, यानि कि इस device का pattern lock, pin lock या password lock रिमूब करने का बिल्कुल फ्री तरीका तो विडियो को ध्यांस देखें अगर आप भी Motorola AS40 यूज़ कर रहे हैं आपके device pattern, pin या password lock है तो मेरी इस विडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे without PC, without laptop बिल्कुल फ्री में आप अपने Motorola AS40 को unlock कर पाएंगे यानि कि इसका pattern, pin या password lock रिमूब कर पाएंगे तो दोस्तों आपने देखा device हमारी पूरी तरह से pattern lock है अब ध्यान से सुनिए device को unlock कैसे करना है देखे दोस्तों, इस device को unlock करने में एक छोटी सी problem फेज करनी पड़ती है जब आपकी device pattern, pin या password lock होती है तो इस condition में आप इस device को power off नहीं कर पाते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ, device को power off करने के लिए आप volume up और power button इन दोनों button को एक साथ प्रेस करिए, और यहां से device को आप power off करिए तो यह देखे, यहां पर यह option आपको देखने को मिल गया यह बोल रहा है कि पहले आप pattern draw करिए, उसके बाद ही आप अपने device को power off कर पाएंगे यानि कि इस condition में हम device को power off नहीं कर पाएंगे आप देख सकते हैं, बार-बार यह बोल रहा है कि पहले यह pattern draw करिए, उसके बाद ही आप device को power off कर पाएंगे तो इस device को कैसे unlock किया जाए, इस वीडियो में मैं आपको बहुत detail में बताऊंगा अब ध्यान से देखिए आपको करना क्या है device को unlock करने से पहले दोस्तों, अगर आप right side की तरफ ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको तीन buttons दिखाई देती है सबसे उपर की तरफ देखिए volume up, उसके बाद volume down और बिल्कुल नीचे की तरफ power unlock button ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है सबसे पहले आपको करना क्या होगा यह जो volume down button है और power unlock button आपको simple करना क्या है इन दोनो buttons को एक साथ प्रेस करके रखना 10 second के लिए 10 second तक प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपकी device totally power off हो जाएगी ध्यान रहे दोस्तों, device जैसे ही power off होगी आप तुरंत इन दोनो button से finger हटाएंगे और बिल्कुल तुरंत फिर से आपको volume down button को लगातार प्रेस करके रखना है ठीक है, कुछ second तक volume down button को प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपकी device totally fast boot mode पर active हो जाएगी ओके, मुझे उम्मीद है, मैं थाड़ आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा अब चली ये चीज़ मैं आपको practically करके दिखा देता हूँ अभी भी देख सकते हैं, device हमारी पूरी तरह से pattern lock है अब ध्यान से दिखेगा दोस्तों मैंने आपको बताया था कि volume down और power button इन दोनों button को 10 second तक press करके रखना है तो ये देखें इन दोनों button को मैंने press किया 10 second तक आप ऐसे ही press करके रखिए device जैसे ही power आफ होगी इन दोनों button से finger हटाएंगे और फिर से volume down button को लगातार press करके रखेंगे आपने देखा ये देखें volume down button को मैंने press करके रखा हुआ है और finally device fast boot mode पर active हो गई अब दोस्तों यहां से आप अपनी finger हटा सकते हैं तो दोस्तों आपने देखा जो steps बताया आपको same steps follow करिए तो device आपकी fast boot mode पर active हो जाएगी अब आगे देखिए यहां पे ध्यान दीजे दोस्तों यहां पे आपको start देखने को मिलता है ठीक है अगर दोस्तों यहां से volume down button को मैं press करूँगा तो आप देखें यह function change हो गया यह देखें restart bootloader आ गया recovery mode आ गया power off आ गया ठीक है यह देखें function यहां से change हो रहा है ठीक है तो आपको करना क्या है volume down button को press करके जाना है recovery mode वाले option पे ठीक है तो यह देखें यह रहा volume down मैं इसे प्रेस करूँगा restart bootloader आया एक बार प्रेस करूँगा और यह देखें recovery mode का option आ गया उसके बाद आपको करना क्या है यहाँ पे power button को प्रेस करना है ठीक है तो यह देखें power button को मैंने प्रेस किया अब जैसे ही मैंने power button को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं device reboot हो गई कुछ second wait करने के बाद दोस्तों आप देखें कुछ इस टाइब का इंटरफेस देखने को मिलेगा तो मैं आपको बता दूँ device आपकी finally recovery mode पर active हो चुकी है लेकिन अब देखें यहाँ पे एक छोटी सी problem phase करनी पड़ती है यहाँ पे android logo दिख रहा है और यहाँ लिखा no command यहाँ पे recovery के जो options होते हैं वो options menu यहाँ पे show नहीं कर रहे हैं तो वो कैसे show करेगा ध्यान से देखेगा उसके लिए करना क्या है यह जो power button है power button को आपको लगातार प्रेस करके रखना है उसके बाद volume up button को आप एक बार प्रेस करेंगे तो recovery के सारे option यहाँ पे show करने लगेंगे ध्यान से देखेगा मैं practically दिखा देता हूँ यह रहा power button मैंने power button को प्रेस करके रखा हुआ है अब उसके बाद यह रहा volume up button मैं इसे एक बार प्रेस करूँगा तो आप देखें दोस्तों recovery के जो option यहाँ पे show नहीं कर रहे थे सारे option so करने लगे अब आगे देखिए आपको करना क्या है आपको device को unlock करना है इसका pattern pin या password lock break करना है तो यहाँ पे एक option आपको दिखाई देगा wipe data factory reset का आपको जाना होगा wipe data factory reset वाले option पे तो इसके लिए volume down button को लगातार प्रेस करिए प्रेस करते करते दोस्तों आप चले आएंगे wipe data factory reset वाले option पे अब यहाँ पे आने के बाद आपको okay करना होगा तो okay करने के लिए power button को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे मैंने power button को प्रेस किया अब जैसे ही मैंने power button को प्रेस किया तो यहाँ पे दिखे दो new option आ गए सबसे उपर cancel उसके बाद factory data reset तो अभी आपको जाना है last वाले option पे यानि कि factory data reset वाले option पे तो इसके लिए volume down button को आप एक बार प्रेस करिए आप चले आएंगे factory data reset वाले option पे factory data reset पे आने के बाद आपको फिर से okay करना है तो okay करने के लिए आपको फिर से power button को प्रेस करना होगा तो मैंने फिर से power button को प्रेस किया और यह देखे नीचे क्तर प्रोसेस होने लगा कुछ second wait करेंगे जैसे यह process complete होगा तो last में आपको लिखके आएगा data wipe complete यह देखे data wipe complete का option आगया तो data wipe complete का option आगया इसका मतलब device हमारी completely unlock हो गई तो अब आपको करना क्या होगा device को reboot करना होगा सबसे पहला option देखे reboot system नाव का है तो device को reboot करने के लिए आपको फिर से power button को प्रेस करना होगा तो यहाँ पे दोस्तों मैंने power button को प्रेस किया अब जैसे ही मैंने power button को प्रेस किया दोस्तों आप देखेंगे आपकी device Motorola A40 यहाँ पे reboot हो जाएगी आपने देखा दोस्तों device reboot हो गई और अब आपको wait करना है device को पूरी तरह से active होने के लिए यानि की चालू होने के लिए इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया Motorola A40 को unlock करने का बिल्कुल free तरीका अगर दोस्तों आपको किसी भी brand की कोई भी device घर बैठे बैठे अनलाग करवानी हो तो आप मुझे कॉंटेक कर सकते हैं मेरा कॉंटेक डिटेल आपको description box में मिल जाएगा अब यहां पे दोस्तों आपको wait करना है कुछ second wait करने के बाद आप देखेंगे दोस्तों आपकी device पूरी तरह से active हो जाएगी और यह देखे device पूरी तरह से active हो गई और दोस्तों आप देखेंगे अब display पे किसी भी type का locks हो नहीं कर रहा है चलिए complete android setup करके दिखा देता हूँ तो सबसे पहले आपको click करना होगा start पे यहां से इस option को आपको simple skip करना है यहां देखें setup offline का option आगया setup आफ लाइन पे क्लिक करना है यहां accept and continue है आप इस पे क्लिक कर यहां पे आपको more पे क्लिक करना है उसके भाद यहां accept का option आया आप इस पे क्लिक करना है शेट ए pin का option आ गया तो यहां से दोस्तों आफ फिर से अपने device में pattern pin-password face- WiFi कर सकते हैं इस आप्ण को मैं इसकी करूंगा इसलिए मैं सिंपल इसकी प्लिक करूंगा यहां से फिर से इस आप्ण को आपको ski करना है कुछ से कंड यहां वहेट करेंगे ओके अब यहाँ पे ध्यान दीजिए यहाँ पे दो आप्षन है दोस्तों तो इन दोनों आप्षन को आप यहाँ से simply off कर दें उसके बाद आप more पे क्लिक करें उसके बाद आपको next पे क्लिक करना है यहाँ से फिर से आप next पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस Motorola AS40 पूरी तरह से अनलाख हो गई, पूरी तरह से अक्टी हो गई, मैंने complete setup करके दिखाया, वीडियो का ऐसे लगी, comment section में comment करके जरूर बताईएगा, वीडियो अच्छी लगती है, तो please दोस्तों इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल लबुलें, और ऐसे ही सांदार इंट्रेस्टिंग वीडियो की continue notification पाने के लिए आप मारे YouTube चैनल को जरूर सब्सकाइब करें, बगल में जो बिलाकान है, उसे वी प्रेस करें, एक चीज़ और, अगर आपको इडिवाईज पर्चेश करनी हो, Motorola AS40, तो इसके सारे colors, सारे variant का पर्चेश लि झाल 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 झाल झाल